सब्सक्राइब करें हमारे YouTube channel Sadhna gold को और पाएं वीडियो सबसे पहले। और हाँ, bell icon दबाना ना भूलें।
अगर एकादशी को पूरे विधि विधान से व्रत नहीं रख सकते तो, यदि एकादशी को विधि विधान से हम व्रत नहीं रख सकते तो क्या फिर व्रत न करें?
नहीं, करें, अवश्य करें, क्योंकि पूरे विधि विधान से तो आजकल आजकल तो कोई भी नहीं कर सकता।
हम्म? क्योंकि विधि विधान से तो होता नहीं, हम नहीं कर सकते, औरों की छोड़ो।
जी जी, क्योंकि ये तो तीन दिन का व्रत है ये।
हाँ
दशमी को भी एक बार पाना होता है दोपहर को, और एकादशी को पूरा निर्जला रहना होता है,
हाँ।
हाँ, जल भी नहीं पीना।
और और रात्रि भर जागरण करना होता है कीर्तन करके नृत्य आदि के द्वारा, और फिर द्वादशी को फिर भी एक टाइम पाना होता है पूजन करके।
हाँ, रात्रि भर जो ब्राह्मण को भोजन करा के उसको गौ दान करें, सोने की अंगूठी दें।
जी जी। <laughs> जी जी जी, बहुत नियम है।
हाँ, पूरा विधि विधि विधान है।
जी जी
धरती पे सोना और चिंतन करना, रात भर जागना, बहुत बहुत विधान है।
जी। लेकिन आजकल ऐसा करना बहुत असंभव सा हो गया है।
और उद्यापन रही बात उद्यापन की, उद्यापन में तो जो विधि विधान है तुम्हारा घर बिक जाएगा, तब भी शायद कमी रह जाए, इतना नियम है। लेकिन यह है राजाओं के लिए, जो राजा महाराजा हैं उनको करना ही चाहिए। यदि वो प्रजा की तरह साधारण व्रत करेंगे तो उनको दोष लगेगा।
जी।
माने समर्थ रहते जो साधारण रीति से पूजा करता है तो उसको भी एक दोष लगता है। समर्थ के अनुसार सेवा करनी चाहिए। हाँ, गरीब ऐसी आम उससे कर ले। एक कथा आती है पुराण में, तो एक राजा थे और एक ब्राह्मण था। ब्राह्मण गरीब है, राजा बहुत हो। तो राजा मणियों से पूजा करता था मंदिर में जाकर के, और जो पंडित जी थे साधारण पत्ते तोड़ के अब तुलसी मिला के अपने ठाकुर जी की सेवा।
विष्णु दास ब्राह्मण, ब्राह्मण चोल, हाँ चोल चोल राजा।
हाँ, विष्णुदास ब्राह्मण, राजा का नाम था कोल, चोल, हाँ चोल नाम का राजा, और विष्णु यश नाम का ब्राह्मण। तो राजा ने देखा कि मैंने जो हीरे मोतियों से पूजा की ठाकुर जी की, और ये ब्राह्मण ने सारी पत्तों से ढक दी <laughs> मेरी सारी पूजा जो की थी भगवान की, और उसके ऊपर क्रोध कर गए, बड़ा भक्त बना है। तो उन्होंने कह दिया, भाई तुमने जो पूजा की है वो अच्छी है, तुम राजा हो, हीरे मोतियों से पूजा करते हैं, मैं गरीब हूं तो जंगली फल फूल तोड़ के ठाकुर जी की पूजा कर दी। अब आप कह रहे कि मेरी बेकार की पूजा आपकी बढ़िया पूजा, मेरी बेकार पूजा ने आपके बढ़िया, कोई बेकार नहीं है। कोई समर्थ के अनुसार, श्रद्धा के अनुसार जो भी कोई सेवा पूजा करता है वो फलित होती है, भगवान सब पे रिझते हैं। आप अमीर हैं तो अमीरी से पूजा करो, मैं गरीब हूं तो गरीबी से पूजा करूंगा, ये बड़ी छोटी पूजा का क्या मतलब हुआ? तो राजा अपने अहंकार में था, तो बड़ा बड़बड़ बोल रहा है, बड़ा अपने आप को ज्ञान झाड़ रहा है, क्या तेरी पूजा क्यों कहा मेरी पूजा क्या आगे, तेरी पूजा से कोई भगवान नहीं रिझेंगे, भगवान रिझेंगे मेरी पूजा से। मैं देखो सोने चांदी से लाद दिया भगवान को, हीरे मोतियों से, और तू सारा मेरी पूजा को ढक दिया पत्ते चढ़ाकर जंगली।
तो कहा कि ठीक है, यदि ये बात है तो तुम भी रिझाओ ठाकुर जी को हीरे मोतियों से, मैं तुलसी दल से रिझाऊंगा, देखते हैं किस पे ठाकुर जी रिझेंगे। तो दोनों में शर्त लग गई और कथा लंबी है, अंत में भगवान पहले दर्शन ब्राह्मण को देते हैं, राजा को भी दिए, राजा को बाद में हुए। तो समर्थ के अनुसार कोई गरीब है तो गरीबी के अनुसार पूजा करे, जो अमीर है तो ठाट बाट से पूजा करे। तो एकादशी व्रत राजाओं के लिए कहा कि उसमें ब्राह्मणों को 26 कम से कम ब्राह्मणों सबको स्वर्ण दान करो, सबको गाय दान करो, लेकिन वो किसके लिए है? समर्थ जो ब्राह्मणों की है। उसमें यज्ञ भी करो और सोने की वेदी हो, मणियों के चौक पूरे हो <laughs> और वो फिर ब्राह्मणों को वितरित करो। तो ये नियम एकादशी का किसके लिए है? राजाओं के लिए है, गरीब के लिए नहीं। इसलिए कहा कि नियम की तो छोड़ो, नियम तो पूरा कोई कर ही नहीं सकता जितना जिसे बने। अब आपने कहा कि अगर एकादशी को पूरे विधि विधान से व्रत नहीं रख सकते तो क्या व्रत नहीं करना चाहिए? एकादशी का तो करना ही चाहिए। यदि आप कुछ नहीं कर सकते, एक ही नियम ले लो कि अन्न नहीं खाना, बस इतना ही कर लो बस एकादशी को, बस ये सबसे सरल विधि है, बस अन्न ना खाओ। ये तो कोई भी व्रत कर सकता है इसको तो, नहीं तो और कठिन व्रत, इसमें तो पानी भी नहीं पीना होता है, शुद्ध व्रत एकादशी का, जिससे जितना बने करना चाहिए। और आपने कहा कि यदि विधि विधान से ना हो तो व्रत नहीं करना चाहिए, नहीं, गलत बात, व्रत तो करना ही है।